इस वीडियो में हम देखेंगे Computer क्या है, उसके बाद हम CPU के बारे में पढ़ेंगे और Memory के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है what is computer. Computer is a electronic device. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अब ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का मतलब है एक ऐसा डिवाइस जो कि केवल दो वैल्यू पर काम करे, ट्रू और फॉल्स। जैसे कि Computer भी मशीन लैंग्वेज पर काम करता है और मशीन लैंग्वेज के अंदर भी ज़ीरो और वन, इन दो डिजिट पर बाइनरी पर जो ऑपरेट करता है डिवाइस, उसको हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बोलते हैं, जिसके अंदर मतलब कि दो ही प्रकार की वैल्यू होती है। उसी के बेस पर वो इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है और हमें रिजल्ट देता है। ऐसा डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कहलाता है। तो computer is a electronic device which process large amount of information and produce result. जो Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि लार्ज अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है, हाई स्पीड पर, वेरी हाई स्पीड पर प्रोसेस करता है और रिजल्ट को प्रोड्यूस करता है। अब हम पढ़ते हैं CPU के बारे में। CPU की फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट और इसे कि इंजन भी बोला जाता है Computer का। CPU Computer का ही एक पार्ट होता है, लेकिन इसको इंजन भी बोला जाता है Computer का, क्योंकि सभी इनपुट डिवाइसेस भी कनेक्ट होते हैं CPU से और आउटपुट डिवाइसेस भी कनेक्ट होते हैं CPU से, इसीलिए CPU को इंजन बोला जाता है Computer का। It is the computing engine of computer. और ये एग्जीक्यूट करता है सभी इंस्ट्रक्शंस को। मेन चीज़ होती है CPU ही, ठीक है। It execute the sequence of instructions. इसलिए Computer को ब्रेन भी बोला जाता है, I mean CPU को ब्रेन भी बोला जाता है Computer का। It is the brain of computer. और इसके दो मेन कंपोनेंट होते हैं, कंट्रोल यूनिट और arithmetic logic unit. Control unit क्या होती है? कंट्रोल यूनिट एक ऐसी यूनिट होती है जिसके अंदर लॉजिक और टाइमिंग सर्किट होते हैं, यानी कि the unit which contain logic and timing circuit. और इनके बेस पर ये जनरेट करती है अप्रोप्रिएट सिग्नल्स, सिग्नल्स को जनरेट करती है जिनकी वजह से, जिनकी वजह से मतलब कि एग्जीक्यूट होती है कोई भी इंस्ट्रक्शंस। इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सिग्नल चाहिए और सिग्नल को कंट्रोल यूनिट जनरेट करती है। तो control unit contains logic and timing circuits that generate the appropriate signal necessary to execute each instruction in a program.
अब arithmetic logic unit, it consist of an electronic circuitry which perform arithmetic operation and logic circuitry which perform logical operation. जैसे कि अर्थमेटिक ऑपरेशन क्या होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। अगर ऐसा कुछ भी आता है Program में, किसी इंस्ट्रक्शन में, तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट उसे सोल्व करती है। और लॉजिक यूनिट के अंदर होता है less than, greater than, equal to, ऐसा होता है लॉजिक के अंदर, लॉजिक यूनिट के अंदर। अब हम पढ़ते हैं Memory के बारे में। कोई भी इंस्ट्रक्शन है उसको होल्ड करने के लिए कोई प्लेस तो चाहिए ना। जो भी इंस्ट्रक्शन हम Computer को देते हैं उसको होल्ड करने के लिए कोई प्लेस चाहिए, ठीक है, और उस प्लेस को ही हम Memory बोलते हैं। It is the place for holding instructions and data feed by input devices. Input devices के द्वारा जो डाटा दिया जाता है Computer को, उसको होल्ड करने के लिए जो प्लेस होता है उसको Memory बोलते हैं। Memory को मेनली हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, प्राइमरी Memory, सेकेंडरी Memory और कैशे Memory. अब हम एक एक करके इनको देखते हैं। सबसे पहले प्राइमरी Memory. प्राइमरी Memory जो होती है वो हर वक्त अवेलेबल होती है प्रोसेसर के लिए। This is the memory which is always available for processor and this memory is made up of magnetic cores and semiconductor circuits. Primary memory CPU के अंदर ही होती है, यानी कि Computer के अंदर ही होती है और हमेशा ये अवेलेबल होती है प्रोसेसर के लिए। और ये किस चीज़ से बनी होती है? मैग्नेटिक कोर से या फिर सेमीकंडक्टर सर्किट से, ठीक है। जो कि मैग्नेटिक कोर से बनी होगी उसे कोर Memory बोलते हैं और सेमीकंडक्टर सर्किट से बनी होगी उसे सेमीकंडक्टर Memory बोलते हैं। और अब हम इसको भी दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, ram और rom. अब हम पढ़ते हैं ram को, random access memory. All the instructions and data required for a program execution are stored in this memory. किसी भी Program को एग्जीक्यूट करने के लिए जो डाटा और इंस्ट्रक्शन होते हैं वो इसके अंदर स्टोर होते हैं। जैसे कि हमारे मोबाइल के अंदर भी हम जब मोबाइल ख़रीदते हैं तो यही पूछते हैं कि इसका ram कितना है, ठीक है। ram का मतलब है कि एक टाइम पर जो ये प्रोसेसिंग कर रही है वो कितनी Memory है उसकी। All the instructions and data required for a program execution are stored in this memory. Program execution हो रहा है उसकी जो इंस्ट्रक्शन है और डाटा है वो इसी के अंदर स्टोर होता है।
और इसका कंटेंट जो है वो इरेज हो जाता है जब हम पावर ऑफ करते हैं। जैसे कि मोबाइल को अगर हम स्विच ऑफ कर दें और फिर से ऑन करेंगे तो जो हम ऐप ओपन कर रखा था हमने वो नहीं मिलेगा, जो काम हम कर रहे थे वो नहीं मिलेगा। अगर हमने उसको सेव कर दिया होगा तो अलग बात है, लेकिन वैसे नहीं मिलेगा। It is a read and write memory. इसके अंदर से हम रीड भी करते हैं। रीड का मतलब है कोई भी प्रोग्राम जब हम चला रहे हैं, कोई भी ऐप जब हम चला रहे हैं तो वहाँ से हम रीड कर रहे हैं और राइट भी कर सकते हैं, कुछ अपनी ओर से भी डाल सकते हैं। और वोलेटाइल memory होती है ये एक। वोलेटाइल का मतलब होता है जिसको पावर की रिक्वायरमेंट हो, जो कि पावर से चले, बिना पावर के हम नहीं चला सकते इसको। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं rom के बारे में। rom की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली memory. जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है रीड ओनली, हम केवल यहाँ से रीड कर सकते हैं, कुछ हम राइट नहीं कर सकते। और all the information regarding the functioning of computer is stored in it. Computer यानी कि हमारे मोबाइल में जैसे कि कोई इंफॉर्मेशन है फंक्शनिंग से रिलेटेड, वो सभी इसी के अंदर स्टोर होती है। यहाँ से हम केवल रीड कर सकते हैं। Data can only be read from it. और ये नॉन वोलेटाइल होती है, मतलब पावर ऑफ होगी और फिर से ऑन होगी तो ये वैसी की वैसी ही मिलेगी। अब हम पढ़ते हैं secondary memory. Secondary memory mainly हम उसको बोलते हैं जो कि हम बाद में एसडी कार्ड या किसी और चीज़ के थ्रू, पेन ड्राइव वगैरह के थ्रू हम ऐड करते हैं हमारे पीसी में या फिर मोबाइल में। This memory stores the data and programs permanently. इसके अंदर परमानेंटली डाटा स्टोर हो जाता है और कैपेसिटी भी इसकी लार्ज होती है। जैसे कि आपने देखा भी होगा छोटी सी एसडी कार्ड में कितनी जीबी तक हम स्टोर कर सकते हैं। Information can be transferred to primary memory. Primary memory को इंफॉर्मेशन भी ट्रांसफ़र हो सकती है यहाँ से, और ये भी नॉन वोलेटाइल होती है, मतलब कि पावर ऑफ होने के बाद भी इसके अंदर डाटा स्टोर ही रहता है। अब हम पढ़ते हैं कैसे memory. कैसे memory के अंदर वो सब इंस्ट्रक्शन और डाटा होते हैं उस प्रोग्राम से रिलेटेड जो अभी चल रहा है। It stores data and instructions that are currently to be executed. It is very high speed memory. और ये होती है एकदम हाई स्पीड memory होती है। तो ठीक है, इसी के साथ हम वीडियो को ख़त्म करते हैं और अगला वीडियो का टॉपिक आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं।